नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से हर महीने तीन हज़ार रुपये या सालाना छत्तीस हज़ार रुपये ले सकते हैं मात्र एक से डेढ़ रुपया जमा करके। जी हाँ, अगर आप एक से डेढ़ रुपया जमा कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं हर महीने के तीन हज़ार रुपये या सालाना छत्तीस हज़ार रुपये। तो दोस्तों अगर आप भी इस जानकारी को जानना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आप ये सारी जानकारी समझ सकें। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं क्या वो स्कीम है, कैसे इसके अंदर आवेदन करना है, कैसे आपको सिर्फ डेढ़ रुपया जमा करके छत्तीस हज़ार रुपये सालाना मिल पाएंगे या तीन हज़ार रुपये हर महीने मिल सकते हैं, क्या इसकी बेनिफिट्स हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सबसे पहले हम आपको यही बताते हैं कि आप किस तरह से इतना बड़ा लाभ ले पाएंगे सिर्फ डेढ़ रुपया इन्वेस्ट करके, क्योंकि सभी लोग यही जानना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम आपको यही बताएंगे। दोस्तों आपकी स्क्रीन के ऊपर ये जो स्कीम दिख रही है ये भारत सरकार ने लॉन्च कर दी है पूरे भारत में सभी लोगों के लिए। इस स्कीम का नाम है Maandhan Yojana. दोस्तों इसके अंदर आपको कंट्रीब्यूशन क्या करना है वही आपको यहाँ पर समझने की ज़रूरत है। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर डिटेल पर क्लिक किया है, यहाँ पर आपको मैं दिखाना चाहता हूँ मंथली कंट्रीब्यूशन, यानी कि हर महीने आपको कितना पैसा यहाँ जमा करना है। तो दोस्तों मान लीजिए आज आपकी उम्र अगर अट्ठारह साल है तो यहाँ पर आपको जमा करने हैं हर महीने के पचपन रुपये। दोस्तों अब अगर आप हिसाब लगाएं तो पचपन रुपये आपका पड़ता है एक रुपया साठ पैसे। एक रुपया साठ पैसे अगर आप हर दिन का बचा सकते हैं तो आप यहाँ पर हर महीने की तीन हज़ार Pension ले सकते हैं या सालाना छत्तीस हज़ार रुपये बचा सकते हैं। वहीं पर मान लीजिए आज आपकी उम्र अगर चालीस साल है तो यहाँ पर आपको हर महीने पैसा जमा करना है दो सौ रुपये, जो कि अगर आप हिसाब लगाएंगे तो सात से आठ रुपये आपका प्रतिदिन का पड़ता है। तो दोस्तों इस तरह से सिर्फ छोटा सा इन्वेस्ट आपको प्रतिदिन अगर आप इतना पैसा बचा सकते हैं, डेढ़ रुपया अगर आप बचा सकते हैं तो आप हर साल छत्तीस हज़ार रुपये ले सकते हैं या फिर आपको तीन हज़ार रुपये की Pension मिलनी शुरू हो जाएगी। दोस्तों इस स्कीम का नाम है Maandhan Yojana और मानधन स्कीम के अंदर तीन तरह की स्कीम है, जैसे कि किसान योजना, श्रम योगी योजना और National Pension scheme. तो दोस्तों तीनों ही स्कीम के अंदर सेम ही तरह का आपको कंट्रीब्यूशन करना है, इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं है। दोस्तों आप किस स्कीम के अंदर योग्य हैं आपको यहाँ पर खुद जाकर स्कीम के ऊपर टच करके चेक करना है। हमने इसके ऊपर डिटेल में वीडियो भी बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यही बताना चाहता था कि किस तरह से आप सिर्फ डेढ़ रुपया इन्वेस्ट करके प्रतिदिन का और यहाँ पर आप ले सकते हैं इतना बड़ा लाभ। तो दोस्तों अगर आप यहाँ online apply करना चाहते हैं तो नीचे आपको एक ऑप्शन भी दिख जाएगा क्लिक here to apply का। तो दोस्तों अप्लाई करने का भी तरीका मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा, तो आप हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।